नमस्कार दोस्तों, ak ayurveda में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं अशोक कुमार आज आपके लिए लेके आया दोस्तों Maha Sudarshan churna. दोस्तों Maha Sudarshan churna घर पे कैसे बनाया जा सके आज के वीडियो में हम आपको ये बताएंगे और आपको Maha Sudarshan churna बना के दिखाएंगे। दोस्तों Maha Sudarshan churna में कुल मिला के 54 तरह की औषधियाँ होती हैं, उनमें 53 औषधियाँ बराबर मात्रा में होती हैं और फिर उन 53 औषधियों के आधी मात्रा में 54वीं औषधि है जो कि चिरायता होती है। दोस्तों ये जितने भी ज्वर होते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा योग है। इस औषधि का प्रयोग करने से जितने भी ज्वर हैं वो ठीक हो जाते हैं। इसके अलावा जितने भी रक्त विकार हैं उनमें ये फायदा करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। दोस्तों मैं इस औषधि के बारे में जितना बताना चाहूँ उतना कम है। ये औषधि इतना मान लीजिए, जिस तरह से शिव भगवान श्री कृष्ण का सुदर्शन चक्र था जो कि कभी खाली नहीं जाता था, उसी तरह ये औषधि है। इस औषधि का प्रयोग रोगी पे किया जाता है तो रोगी पूरी तरह ठीक हो जाता है। और ज्वर तो चाहे कैसी भी तरह का ज्वर हो, जिसमें आंतरिक ज्वर हो, साधारण ज्वर हो या फिर जीर्ण ज्वर हो या फिर विषम ज्वर हो, कोई भी ज्वर हो वो पूरी तरह ठीक हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, इस बेहतरीन औषधि को आज आपको बना के दिखाता हूँ और इससे होने वाले फायदों के बारे में बताता हूँ और इसको किस तरह से आपको उपयोग करना चाहिए वो बता देता हूँ। तो चलिए शुरू करें।
दोस्तों आज हम आपको Maha Sudarshan churna बना के दिखाएंगे। ये ayurveda की एक ऐसी औषधि है जो 100% कारगर है और Maha Sudarshan churna बिल्कुल 100% काम करता है। बस इसको सही तरीके से सही समय पर अगर लिया जाए तो आपको ज़रूर फायदा होता है। दोस्तों 54 औषधियों से मिलकर बना हुआ ये चूर्ण Typhoid, Malaria और कोई भी बुखार हो उसमें बहुत अच्छा काम करता है। इसके अलावा अपच, अरुचि, भूख न लगना और लीवर का बढ़ जाना, थकान हो जाना, तिल्ली व जिगर के रोगों के लिए बहुत अच्छी औषधि है। दोस्तों ये रक्त के दोष को दूर करता है और भूख व पाचन को बढ़ाता है। Maha Sudarshan churna एक बहुत ही अच्छी एंटीवायरल औषधि है। ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। इसके अलावा दोस्तों इस औषधि का सेवन करने से कफ, वात, पित्त का संतुलन होता है और लंबे समय तक शरीर में रहने वाली हरारत, जिसको बोलते हैं हल्की बुखार रहना या आपको हल्का हल्का शरीर गर्म रहना जैसी शिकायत होती है, वो दूर हो जाती है। दोस्तों Maha Sudarshan churna शीतल है और ये पाचक औषधि है और ज्वर का नाश करने वाली औषधि है। इसका प्रयोग करने से शरीर में के पेट में पड़ने वाले कीड़े भी मर जाते हैं और अरुचि भी दूर हो जाती है। इस तरह से दोस्तों ये बहुत ही अच्छी औषधि है जिसका प्रयोग करके आप फ़ायदा उठा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज मैं आपको इस औषधि को बनाना बताऊंगा, इसमें डाली जाने वाली औषधियों को एक एक करके दिखाऊंगा, उनकी पहचान कराऊंगा। इसके अलावा दोस्तों इसको किस तरह से आपको प्रयोग करना चाहिए वो बताऊंगा। दोस्तों सबसे पहले अगर आपको इसको प्रयोग करने की बात की जाए तो इस औषधि को 3 से 6 ग्राम सुबह शाम पानी के साथ प्रयोग करना चाहिए और इसका लाभ उठाना चाहिए। दोस्तों इसके अलावा इसमें विशेष ध्यान रखने वाली बात यह है कि चिकित्सक की सलाह अनुसार इसको प्रयोग करें तो आपको बहुत फायदे होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको इस औषधि की एक एक औषधि के बारे में बताता हूँ और ध्यानपूर्वक आपको दिखाता हूँ। चलिए सबसे पहले इसमें होता है त्रिफला, आंवला, हरड़, बहेड़ा। इसके अलावा दो हल्दी होती हैं, दारू हल्दी और हल्दी जिसको कारकम लौंगा हम कहते हैं, जो खाने में उपयोग करते हैं। इसके अलावा दो कटेरी होती हैं, छोटी कटेरी, बड़ी कटेरी। एक नील पुष्प की होती है, एक सफ़ेद पुष्प की होती है। इसके अलावा इसमें होता है त्रिकटु, सौंठ, पिपली, काली मिर्च। दोस्तों इसके अलावा इसमें पीपला मूल, मुरवा यानी मरोड़फली, गिलोय, अमरता और कचूर, कुटकी, पित्त पापड़ा, नागरमोथा, त्रायमणा। दोस्तों त्रायमणा यानी इसके अभाव में आप वनस्पा का भी प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपको त्रायमणा नहीं मिले तो आप वनस्पा ले सकते हैं। इसके अलावा नेत्रबला, ये औषधि नेत्रबला है। इसके अलावा दोस्तों इसमें नीम की छाल डाली जाती है और पोखर मूल डाली जाती है, यानी पुष्कर मूल जिसको बोलते हैं। मुलेठी होती है, कूड़ा की छाल होती है और अजवाइन जो घर पे प्रयोग करते हैं वो अजवाइन होती है। इंद्रजो, भारंगी, शुद्ध फिटकरी। दोस्तों शुद्ध फिटकरी सुब्रा स्टिक को बोलते हैं। इसके अलावा पद्मसार, वच यानी वचा, दालचीनी, सहंजन के बीज यानी सहंजना का जो पेड़ होता है उसके बीज, और यह है खस, सफ़ेद चंदन, जो सफ़ेद चंदन का बुरा है वो है। इसके अलावा अतीस नाम की औषधि का इसमें प्रयोग किया जाता है। दोस्तों अतीस के अलावा इसके अंदर खला, खरेंटी यानी बला और सालपर्णी, पष्टपर्णी जो कि दसमूल की औषधि हैं वो भी ली जाती हैं। वायबिडंग, तगर की लकड़ी, चित्रक मूल इसमें डाली जाती है और देवदारू, चव्वे, पटोल पत्र, कालमेघ जो कि चिरायता की तरह औषधि होती है काल में, वो भी इसमें डाला जाता है। करंज बीज की मींगी ली जाती है और लौंग का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों वंशलोचन, कमलगट्टा यानी कमल के बीज, काकोली जो कि अष्टवर्ग का एक औषधि है काकोली, उसका प्रयोग किया जाता है। तेजपत्ता, तालीस पत्र व जावित्री इसमें ली जाती है। दोस्तों इसके अलावा इसमें जवासा का भी प्रयोग किया जाता है। दोस्तों महासुदर्शन चूर्ण में 53 औषधियाँ बराबर मात्रा में ली जाती हैं। इसके अलावा 54वीं औषधि है जो कि चिरायता है, इस औषधि को 53 औषधियों की आधी मात्रा में प्रयोग किया जाता है। जो भी हमारी 53 औषधियाँ उसकी आधी मात्रा में हमें चिरायता लेना पड़ेगा। तो जितनी भी मात्रा आप उन औषधियों के लिए उसकी आधी मात्रा में चिरायता ले लें। इस तरह से दोस्तों इन सभी औषधियों को कूट पीस के बारीक पाउडर बना लें और निश्चित मात्रा में लेके मिला के और चलने की सहायता से 2-3 बार छान देंगे तो आपका जो महासुदर्शन चूर्ण है वो तैयार हो जाएगा। तो चलिए बताते हैं इसके होने वाले फ़ायदों के बारे में और आप इसको कैसे प्रयोग कर सकते हैं वो बताते हैं। दोस्तों रोग चाहे कोई भी हो, लेकिन उसमें बुखार आना एक आम बात है। और इसके अलावा दोस्तों बुखार के भी कई रूप होते हैं, यानी ज्वर के कई रूप होते हैं। एक दोषज ज्वर भी हो सकता है, द्विदोषज ज्वर भी हो सकता है, सन्निपातज ज्वर भी हो सकता है, आगंतुक विषम ज्वर और मानसिक ज्वर, कई तरह के ज्वर होते हैं जो काम ज्वर, आम ज्वर, मतलब ज्वर का कोई कारण नहीं होता, किसी भी रूप से आपका शरीर का टेम्परेचर बढ़ता है उसको ज्वर ही कहते हैं। तो दोस्तों उस बीमारी में ये एक ऐसी औषधि है उसको पूरी तरह ठीक करती है और इसको 10 से 15 दिन लेने से आपका कोई भी ज्वर हो वो ठीक हो जाता है, और ठीक नहीं हो पाता तो उसमें सुधार जरूर आता है और धीरे धीरे करके पूरी तरह ठीक हो जाता है। दोस्तों यह चूर्ण बहुत ही शीतल है। कुछ लोग पूछते हैं कि गर्मियों में क्या लें। दोस्तों इस चूर्ण का प्रयोग करने से आपके शरीर में ठंडक आती है। ये बहुत ही पाचक है, कटु है, पौष्टिक है, ज्वर का नाश करता है और शरीर में अगर जलन रहती है उसको भी ये दूर करता है और आपके पेट में कीड़े पड़ गए हों उसको दूर करता है। आपको बार बार प्यास लगती है उसको भी ये ठीक करता है और कफ, कुष्ठ, व्रण, अरुचि आदि को भी दूर करता है। दोस्तों गर्भिणी भी इस औषधि का थोड़ी मात्रा में प्रयोग कर सकती है चिकित्सक की सलाह अनुसार। विषम ज्वर और पुराने जितने भी बिगड़े हुए ज्वर हैं, जो पुरानी मियादी बोलते हैं या पुराना बुखार बोलते हैं, उनमें ये बहुत अच्छा काम करता है, उसमें ये पूरी तरह ठीक कर देता है। आमाशय की अगर कमज़ोर है आपका, हाजमा आपका कमज़ोर है, तो इस औषधि को प्रयोग करने से आपको ज़रूर फायदा होता है। दोस्तों अन्न प्रणाली में ऊपर ये बहुत अच्छा प्रभाव डालता है, यानी आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको ये बहुत ही प्रभावित करता है और बड़ी आंत में ये विशेष कार्यकारी औषधि है। इसके अलावा दोस्तों कुनैन का अधिक सेवन करने से अगर आपके शरीर में बहुत गर्मी हो गई हो या आपके कानों में गुंजाहट पैदा हो गई हो और मस्तिष्क में शून्यता आने लग गई हो, तो दोस्तों इस औषधि का प्रयोग करें, आपको ज़रूर फायदा होगा। इस तरह से हम कह सकते हैं कि जितनी भी औषधियाँ हैं, जितने भी हमने मरीज देखे हैं, उनमें महासुदर्शन चूर्ण की एक खास बात है, या तो रोगी ने लिया नहीं है और लिया है तो रोगी की बीमारी पूरी तरह ठीक हुई है। तो दोस्तों हमें भी उम्मीद है कि आप भी अपने किसी परिचित को इस अगर ऐसी प्रॉब्लम है तो इस औषधि को ज़रूर शेयर करेंगे और उन्हें लेने के लिए कहेंगे। तो दोस्तों इस औषधि का सेवन कीजिए, बहुत ही फ़ायदेमंद, बहुत ही अच्छी औषधि है। तो चलिए आज के लिए इतना ही।
तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएगा और अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलेगा। ak ayurveda आपके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करता है। धन्यवाद।